मुरादाबाद के तहसील परिसर के सामने समाजवादी पार्टी ने महंगाई और किसानों की समस्याओं को लेकर धरना दिया। इस दौरान धरने को संबोधित करते हुए सपा सांसद डॉक्टर एस टी हसन ने विधानसभा चुनाव में A I M I am के सौ सीटों पर चुनाव लड़ने के ऐलान पर असदुद्दीन ओवैसी पर कटाक्ष करते हुए कहा कि यह सिर्फ वोट काटने वाली पॉलिटिक्स है। उन्होंने कहा कि बिहार में मुसलमानों ने असदुद्दीन ओवैसी को चुनाव जिताया था, लेकिन बिहार चुनाव से बंगाल के मुसलमानों ने सबक लेते हुए उन्हें नकार दिया और इसी तरह उत्तर प्रदेश के मुसलमान भी ओवैसी को नकार देंगे। वहीं इस दौरान सपा सांसद ने आरोप लगाते हुए कहा कि भारतीय जनता पार्टी सिर्फ हिंदू मुसलमानों को आपस में लड़ाकर वोट हासिल करने की साजिश करती है, लेकिन अब भारत के हिंदू और मुसलमान जाग चुके हैं और अब वह इन ताकतों को उखाड़ फेंकने के लिए तैयार हैं।
देखिए, आप सबको मालूम है कि सब आज समाजवादी पार्टी का सारे तहसील मुख्यालयों पर प्रदर्शन हुआ है। ये प्रदर्शन इसलिए हुआ है क्योंकि जो सरकार हमारे ऊपर मुहैया की गई है वो नाइंसाफ़ियों और जुल्म की उसने हदें पार कर ली हैं, सारी सीमाएं पार हो चुकी हैं। पिछले इलेक्शन में आपने देखा किस तरह से वोटों की लूट मचाई है, किस तरह से ख़रीदारियां हुई हैं, कैसे Police और प्रशासन का इस्तेमाल करके लोगों को किडनैप किया गया है। उसके साथ साथ महंगाई कहां से कहां पहुंच गई। आपने देखा कि पेट्रोल और डीजल सौ के पार जा रहे हैं, जबकि पूरी दुनिया में इससे हमसे ज़्यादा महंगा कोई पेट्रोल और डीजल नहीं खरीद रहा जितना हिंदुस्तान वाले ख़रीद रहे हैं। गैस के हालात सबको पता है, दुगने रेट हो गए, कोई कहने वाला नहीं है। महंगाई कहाँ है? आठ महीने से किसान प्रदर्शन कर रहे हैं, इनके कानों पर जूं नहीं रिंग रही। किसान की सिर्फ एक तो मांग है कि एम एस पी को गारंटी दे दो। एम एस पी देने में क्या परेशानी है? ये चाहते हैं कि ये अडानी अंबानी को किसानों की ज़मीनों को भी लुटवा दें और किसान अपनी ज़मीन के अंदर खुद मजदूरी करे। इसके तमाम बातों के ख़िलाफ़, इनके भ्रष्टाचार के ख़िलाफ़ और इनकी फा, इनकी फासिस्ट सोच के ख़िलाफ़ जिसमें ये हिंदू मुसलमानों को लड़ाकर हमेशा इन्हों, इन्होंने वोट हासिल करने की साजिशें की हैं। आज इंसान जाग चुका है, हिंदू मुसलमान एक हैं और इन फासिस्ट ताकतों को उखाड़ फेंकने का वक्त आ गया है। इंशाअल्लाह आने वाले चुनाव में अखिलेश यादव जी समाजवादी पार्टी के मुख्यमंत्री होने जा रहे हैं। ये आप सबको मालूम है कि उनकी क्या इमेज है। बंगाल में उनको मुसलमानों ने नकार दिया क्योंकि मुसलमानों को ये एहसास हो गया कि ये वोट बांटने की राजनीति करने जा रहे हैं। हम उनसे कहना चाहते हैं कि अगर तुम्हारा कैंडिडेट हार रहा है तो सीने पे हाथ रख के ये बात कह दो कि ऐ लोगों, उसको उसको जिता दो जो बी जे पी को हरा रहा है। अगर हिम्मत हो तो कह के बताएं। सिर्फ वोट काटने के लिए आप यहाँ पे आ रहे हैं। हम तो हम अपने मुसलमानों से अपील करते हैं कि ये एहसास उनके अंदर होना चाहिए कि बंगाल के जैसे मुसलमानों ने करा वो उसी तरह से यू पी के मुसलमान भी करेंगे, मुझे पूरी उम्मीद है।